नमस्कार दोस्तू घरेलू नुसके चैनल में आपका आश स्वागत हैं दोस्तू आप लोग हमारे चैनल को आज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेयर कीजिए दोस्तू हर कोई चाहता है कि आपने जीवन में बहुत सारा धन कमाए लेकिन कड़ी मेहनत करने के बावजूद भी कुछ लोगों की चाहत पूरी नहीं हो पाती है वास्तु सासर के अनुसार आपके घर में कुछ चीजें आपके घर में धन आने के मार्ग को रोकती है जिससे आदमी आर्थिक तंगी के ओर बढ़ने लगता है पैसों की कमी होने परवेक्ति को बहुत सारी परेसानियों का भी सामना करना पड़ता है दोस्तो आज हम आपको घर में मुझूद ऐसी तीन चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी तरक्की के मार्ग में बादात्पन करती हैं इन चीजों को तुरंद घर से निकाल दें एक घोसला दोस्तो आम तोर पर घर में कबूतर का आना सुब माना जाता है लेकिन यदि कबूतर का घोसला आपके घर में है तो आपको और उस घर के लोगों को आर्थिक परेसानियों का सामना करना पड़ सकता है दो मदू मक्की का चता दोस्तो घर में मदू मक्की का चता ऐसुब माना जाता है वास्तू सास्तर के नुसार जिस घर में भी मदू मक्की का चता मोजूद होता है उस घर के लोगों की तरकी रुकने लगती है और वेक्ति को साररिक और मांसिक परेसानियों का सामना करना पड़ सकता है वास्तु सास्तर के अनुसार घर में बिल्ली का आना ऐस सुब माना जाता है इससे घर में मौजूद सदस्यों को साररिक परेसानियों का सामना करना पड़ता है गर में हमेशा वाद विवाद होते रहते हैं वहां माल लक्समी नहीं आती है दोस्तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो उसे लाइक करें और जाद से जाद से जाद से शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें